Hello mommies and daddies, I am Prateeksha and I welcome you all to our channel my career motherhood. आज जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो हर घर की रिक्वायरमेंट है आज के डेट में। दो ये मेरे चैनल से थोड़ा डिफरेंट है बट मुझे लगा ये टॉपिक आपके साथ डिस्कस करना चाहिए, हम किस टेक्निक को फॉलो कर रहे हैं उसके बेसिस पे। जो टॉपिक है वो ये है कि हमें अपनी groceries को किस तरह डिसइंफेक्ट करना चाहिए। हम जब शॉपिंग कर रहे हैं तो शॉपिंग के टाइम हमें किस कौन कौन से मेजर्स को ध्यान रखना चाहिए और शॉपिंग करने के बाद जब सामान घर पर ला रहे हैं groceries को तो उन्हें हमें कैसे डिसइंफेक्ट करना चाहिए। तो टॉपिक आज का यही है। देखिए, सबसे पहले बात है, इस वायरस ने हम सबको घर पे कन्फाइंड करके रख दिया है और इसके कारण मूवमेंट्स रेस्ट्रिक्ट हो गई है, लेकिन फिर भी लोग मूव कर रहे हैं और मूवमेंट से आती है रिस्क। अब हमारी सोसाइटी की डिलेमा ये है कि हमें जीने के लिए यानी सर्वाइव करने के लिए हमें खाना खाना पड़ेगा, बट खाना खाने के लिए भी हमें उस खाने को अरेंज करना पड़ेगा, जिसके लिए हमें इधर बाहर जाके अपनी grocery shopping करनी पड़ेगी या फिर हमें ग्रॉसरी को घर पे होम डिलीवरी कराना पड़ेगा। इन इधर केसेस रिस्क डेफिनेटली कॉज करते हैं, हमारे घर में किसी भी तरह से वायरस का इन्फेक्शन आ सकता है। तो अब उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? देखिए, सोप और वाटर में ये पावर होती है कि वो इस वायरस से फाइट कर सके और वायरस से हमें बचा सके। तो इस वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। अब देखिए, फर्स्ट हम उस टॉपिक पे बात करते हैं कि अगर आप घर पे होम डिलीवरी करा रहे हैं तो जैसे जनरली होम डिलीवरी और ऑनलाइन शॉपिंग आप करते हो तो जनरली कार्टन बॉक्सेस में, वो कार्डबोर्ड बॉक्सेस में आपके groceries आते हैं। तो जैसे कि हमें ये पता है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और नेशनल हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू कि जो कार्डबोर्ड में जो कोरोना वायरस की लाइफ है वो है अराउंड ट्वेंटी फोर आवर्स। तो जब भी कोई होम डिलीवरी करने आ रहा है आपके घर पे तो उनको आप फर्स्ट ऑफ ऑल घर के अंदर एंटर ना करने दीजिए। उन्हें कहिए कि जो बॉक्सेस हैं ग्रॉसरी के आप बाहर ही डंप कर दो। आप घर पे उसे तभी लाओ जब आपको उसकी इमीडिएट रिक्वायरमेंट है, अदरवाइज उन्हें एटलीस्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए आप बाहर रहने दो, because वो बॉक्सेस ह्यूमन हैंड को टच करके टच करके आए हैं। अब प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं होता कि हमें इतना टाइम के लिए अपने groceries को बाहर रखे, हमें जनरली उनकी रिक्वायरमेंट पड़ी जाती है। तो इन that case आप क्या करो, आप groceries को अंदर लाओ और इमीडिएटली वो जो कार्डबोर्ड बॉक्स है उसे आप थ्रो कर दो, डिस्कार्ड कर दो। उसके बाद आप जो आपकी डिसइंफेक्टिंग प्रोसेस है वो शुरू करो। अब ये तो था जब होम डिलीवरी हो रही है। अब हमारे केस में क्या हो रहा है, हम जिस लोकेशन में रह रहे हैं वहाँ पे उस पिन कोड पे होम डिलीवरी नहीं हो रही है by any online shopping site like Big Bazaar से भी नहीं आ रहे, अमेजन से भी नहीं आ रहे, किसी भी तरह से हमारे घर पर ऑनलाइन डिलीवरीज नहीं हो रही। तो उस केस में क्या होता है, हमें स्टेप आउट करना पड़ता है और हमारी grocery shopping करनी पड़ती है। तो हमारे केसेस में क्या करते हैं हम हम ध्यान रखते हैं, हम जब भी कोई भी शॉपिंग पे जा रहे हैं, मैं या मेरे हस्बैंड, तो कोई सिंगल पर्सन ही जाए।
ताकि वायरस के घर पे आने के चांसेस कम हो और इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम हो। अब सबसे पहले बात करेंगे कि शॉपिंग करते टाइम हमें किन चीज़ों का ध्यान करना है। इफ़ अगर आप खुद जा रहे हो, सबसे पहली चीज़ जब आप जा रहे हो तो आपको या शॉपिंग बास्केट लेनी होती है या शॉपिंग कार्ट लेना होता है, तो आपकी ड्यूटी वहाँ पे बनती है। सबसे पहले आप अपने शॉपिंग कार्ट को अच्छे से क्लीन कर दो या बास्केट को अच्छे से डिसइंफेक्टिंग वाइप से क्लीन कर दो। आप जब बाहर जा रहे हो तो एक सैनिटाइज़र या कुछ भी वाइप्स ले जाओ, डिसइंफेक्टिंग वाइप्स, ये सब चीज़ों की ज़रूरत होगी। नेक्स्ट चीज़, आप मास्क पहन के ज़रूर जाओ बिकॉज आपने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है। तो सबसे पहली पॉइंट ये हो गई कि आपने मास्क पहनना है, स्टेरिलाइज़र कैरी करना है, डिसइंफेक्टिंग वाइप्स कैरी करनी है या कुछ भी ऐसी चीज़ कैरी करनी है जिससे आप अपने कार्ट को क्लीन कर सको। सेकेंड चीज़ ये है कि आप अश्योर करो कि आप वही चीज़ पिक कर रहे हो जो आप श्योर हो आपने परचेज करनी है, बिकॉज हमें नहीं पता कि एक आइटम कितने लोगों ने टच किया है, कितने लोगों ने उसमें स्नीज किए हैं, तो किसी भी तरह से वो वायरस हमें इन्फेक्ट कर सकता है। तो आपने श्योर करना, अगर आप वो चीज़ टच कर रहे हो, उठा रहे हो, तो आपने वो बाई करनी है तभी। जनरली हम पहले क्या करते थे, हम उठाते थे, देखते थे इसके क्या है, इंग्रेडिएंट्स क्या है, कौन सी कंपनी है ये। दिस टाइम आप ऐसा नहीं कर सकते हो। थर्ड पॉइंट ये है कि जब भी आप जा रहे हो आपने अपने आप को चेक कर लेना है कि आपको किसी भी तरह की रेस्पिरेटरी सिम्टम्स है तो आप प्लीज़ बाहर नहीं जाइए। इट्स बेटर कि आप घर पे रहिए या घर का कोई और मेम्बर शॉपिंग कर ले या उस केस में आप ऑनलाइन डिलीवरी करा लें। फोर्थ पॉइंट ये है कि अगर आपके घर में कोई लव्ड वंस है जिनकी एज सिक्सटी से अबव है तो आप प्लीज़ उनको बाहर जाने ना दें, बिकॉज अभी केसेस के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जो इन्फेक्शन पाए गए हैं वो the people above the age of sixty में ही देखे गए हैं, तो आप उनको प्लीज़ बाहर शॉपिंग करने ना जाने दें। उसके अलावा जब आप उनकी जो चीज़ें उनको चाहिए उनको आपने देनी है तो आप अश्योर करें आप पूरी तरह उसको डिसइंफेक्ट करके ही उनको पास ऑन करें। अब नेक्स्ट पॉइंट ये है, आप प्लान कर लीजिए आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए फॉर एटलीस्ट टू वीक्स, ताकि टू वीक्स के टू वीक्स के पहले आपको बाहर जाना ना पड़े। तो अश्योर करिए अपनी प्लानिंग, अपनी ग्रोसरी लिस्ट उस हिसाब से बनाइए कि एटलीस्ट टू वीक्स यानी fifteen days to around twenty days के लिए आप अपनी शॉपिंग ऑलरेडी करके रखें। और जो लास्ट पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो ये है कि आप कोशिश करिए कि आप कैशलेस ट्रांजैक्शन करें, बिकॉज कैश से होते हैं hand to hand transfer of money, तो उससे वायरस के अगेन चांसेस होते हैं। तो ये तो थे सारे कि आपने शॉपिंग कैसे करनी है। अब आप जब शॉपिंग करके घर आ रहे हो तो आपने क्या किन बातों का ध्यान रखना है कि आप इमीडिएटली याद रखो कि जो भी आप शॉपिंग करके ला रहे हो इमीडिएटली अपने घर के अंदर एंटर ना करो until and unless very much required. आप कोशिश करो कि उन्हें अपने गराज में रख दो या बालकनी एरिया है या घर के बाहर कोई सेपरेट एरिया जनरली होते ही हैं, आप उन्हें रहने दो वहाँ पे ही at least for seventy two hours यानी थ्री डेज़। जैसे हमें रिसर्च के थ्रू पता चला है कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कार्डबोर्ड में वायरस की लाइफ ट्वेंटी फोर आवर्स होती है। Apart from that plastic, stainless steel और any hard object, glass and all में इनकी लाइफ होती है for around seventy two hours to three days. तो उसके बाद जब ये आपको रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप उन्हें बाहर ही रहने दो, और रिक्वायरमेंट हो तो आप घर लाओ और फिर आप फॉलो करो डिसइंफेक्टिंग प्रोसेस। डिसइंफेक्टिंग प्रोसेस जो हम फॉलो करते हैं वो कुछ इस तरह आप आगे वीडियो में देखोगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो मैं पहले ही बोल देती हूँ, प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और जजमेंटल मत होइएगा, because ये हमारा प्रोसेस है जो हमें लगा कि हमें पूरी तरह से ये सेव कर सकता है। तो आप किसी और प्रोसेस को भी फॉलो कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन your requirement. तो चलिए हम देखते हैं कि हमने किस टेक्निक को फॉलो किया है, आज वही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहले मैंने अपना किचन का काउंटर टॉप को क्लीन किया है। मैंने सारा यहीं पे किया because basin sink यहीं पे होती है तो ईजी हो जाता है करना। लाइजॉल 99.9% जर्म्स किल करता है तो मैंने इसे यूज़ किया as a cleaning for my kitchen counter top. अच्छे से आप काउंटर टॉप को क्लीन कर लीजिए और उसके बाद मैं ला कर रखूँगी अपनी groceries इसके ऊपर। आप एज कंसिडर कर लीजिए कि हाफ पार्ट जो है वो आफ्टर क्लीनिंग आप अपने groceries को रखोगे और हाफ पार्ट जब वो सीधा मार्केट से आए हैं उसके बाद। तो इस तरह से मैंने अपने पैकेट बैग को खाली किया। हम प्रेफर करते हैं क्लोथ बैग को यूज़ करना रादर देन प्लास्टिक बैग और any other bag, because cloth bag easy to होते, ईजी टू वॉश होते हैं। हम इसे चाहे तो अपने लॉन्ड्री में भी डाल सकते हैं, वॉशिंग मशीन में भी डाल सकते हैं, तो बहुत इजीली क्लीन हो जाते हैं। अब यहाँ मैंने ली कॉलिन की एक खाली स्प्रे बॉटल थी मेरे पास, उसमें थ्री फोर्थ हमने एक कंसनट्रेटेड सैनिटाइज़र लिया था या डिसइनफेक्टेंट लिया था, उसमें वन फोर्थ पानी मिक्स किया, एक टॉवल को अच्छे से सैचुरेट किया और अच्छे से इन बॉक्सेस को क्लीन करना शुरू किया। कॉर्नफ्लेक्स का बॉक्स मैंने ऑलरेडी खोल दिया था, just for the purpose of video मैंने स्टोर किया था ताकि आपको दिखाऊँ हम इस तरह की चीज़ों को कैसे करते हैं। मैंने इसके अंदर का पैकेट एक कंटेनर में निकाला और कार्डबोर्ड बॉक्स को, जैसे हमें पता है ट्वेंटी फोर आवर्स इसमें वायरस रह सकते हैं, उसे थ्रो कर दिया। इसके बाद मैं वन बाय वन अपनी सारी चीज़ें डिसइनफेक्ट करूँगी by nicely cleaning them with the towel जिसमें मैंने स्प्रे किया हुआ है डिसइनफेक्टेंट मेरा। आप देखोगे मेरे ऑलमोस्ट हर क्लीनिंग प्रोसेस में कि मैं ज़्यादातर जो टॉप पोर्शन होता है जहाँ पे ह्यूमन हैंड्स के चांसेस ज़्यादा होते हैं रखने के, तो उनको अच्छे से क्लीन करती हूँ मैं। इस तरह आपने सारी की सारी groceries को क्लीन कर लेनी है। है।
अब ये हल्दीराम का नमकीन का पैकेट है जो बिल्कुल प्लास्टिक का है, तो मैंने इसे कंटेनर में एम्प्टी कर लिया और बाकी इसका प्लास्टिक का दो या तीन कंटेनर में इसे खाली कर लिया और फिर इसे पैकेट को डिस्कार्ड कर दिया। पोहा भी ये थिन कार्डबोर्ड से बना हुआ है तो इसे भी मैंने एम्प्टी किया और फिर डिस्कार्ड कर दिया। अब नेक्स्ट मैंने फिर से अपने हैंड सैनिटाइज़ किए बिकॉज़ अब जो ये ब्लेड है एक प्लास्टिक रैपर में है, तो प्लास्टिक को मैंने डिस्कार्ड किया और ये ब्लेड्स को अच्छे से वाइप करके एक साइड में रख दिया। इस तरह मैंने हम हमारी सारी चीज़ें की। आप कोशिश करिए जो भी चीज़ें हो कंटेनर्स में निकाल लीजिए जितना भी पॉसिबल हो, ताकि कोई भी चांस ना हो वायरस पे आपके घर में आने के। और कोशिश ये भी रख रखनी है आपने कि किसी भी तरह से आपने अपने हैंड्स को फेस पे, आईज़, नोज़ या माउथ पे टच नहीं करना है बिल्कुल भी। अब ये मैंने एक clean already washed cloth bag थी उसमें डाल दिया बिकॉज़ किचन में अब और बॉक्सेस या कंटेनर्स नहीं है मेरे पास कि मैं इन सबको एम्प्टी करूँ। यहाँ पे फिर से मैंने अपना हैंड सैनिटाइज़ किया। जैसे कि मैंने आपको अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि हम अपने फ्रूट्स वेजिटेबल्स को लाते हैं, अच्छे से क्लीन करते हैं पानी से और उसे सन ड्राई करके फिर रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर लेते हैं। बट कुछ और रिसर्च मैंने की, स्टडी की, तो उससे पता चला कि ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स बहुत ज़्यादा पोरस होते हैं, बिल्कुल हमारी स्किन की तरह। तो ज़रूरी है इन्हें भी सोप एंड वाटर से फॉर ट्वेंटी सेकेंड्स एक एक फ्रूट वेजिटेबल को क्लीन हमें करना ही चाहिए। बट इतना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता, तो मैं क्या करती हूँ, सिंक में पूरा लेदर फॉर्म कर लेती हूँ या एक कंटेनर में डिश वॉश ले लेती हूँ या डिटर्जेंट ले लेती हूँ, पानी मिक्स करती हूँ और अच्छे से सब में रब कर लेती हूँ और उसके बाद एक एक फ्रूट्स वेजिटेबल्स को इक्वली वॉश कर लेती हूँ और एक बार स्मेल करके भी देख लेती हूँ कि किसी भी तरह के सोपी स्मेल नहीं है और ये अच्छे से वॉश हो गए हैं। फिर से मैंने हैंड सैनिटाइज़ किया, फ्रूट्स वेजिटेबल्स को सिंक में रखा और अच्छे से वॉश करके रनिंग वाटर में आप इसे वॉश करके रख सकते हो और उसके बाद आप इन्हें सन ड्राई करने होने के लिए रखो। जब ये थोड़े ड्राई हो जाए फिर आप इन्हें रेफ्रिजरेट करो। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि बिकॉज़ ये बहुत पोरस होते हैं, इन्हें भी आपने इक्वली जैसे आप अपने हैंड्स को ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड्स के लिए वॉश करते हो, इन्हें भी उसी तरह आपने वॉश करना है और उसके बाद ही यूज़ करना है। फ्रूट्स हमें पता है हम अपने बच्चों को भी देते हैं तो हम इस तरह से नहीं दे सकते, तो आपने ख़ास करके इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। ये तो थी पूरी स्टेराइल टेक्निक जो हम प्रॉपरली फॉलो करते हैं सिंस डे वन। अब जब सब कुछ हो जाए तो हमारी ड्यूटी बनती है फिर से पूरे काउंटर टॉप को या जो भी सरफेस पे आप कर रहे हो उसे वाइप करके डिसइंफेक्ट करना। यहाँ पे आपने देखा हमने किस तरह की टेक्निक को फॉलो किया है। जैसे मैंने पहले भी बताया था ये एक स्टेराइल टेक्निक है और इसे हम तब से फॉलो कर रहे हैं जब से हमें पता चला है इंडिया में ये वायरस आ चुका है। तो हमें इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले हैं और मुझे नहीं लगता इससे आगे भी कोई प्रॉब्लम होगी। आई होप आपको ये टेक्निक अच्छी लगी हो। तो ये सब तो केसेस थे जो हम फॉलो करें। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर आप घर पे कोई भी बेकरी आइटम ला रहे हो, जनरली ब्रेड्स हम लाते हैं घर पे या पाव या एनीथिंग, हॉट डॉग्स कुछ भी, तो उस केसेस में हमें पता होता है कि जनरली इनके पैकेट्स जो होते हैं वो प्लास्टिक कवरिंग से होते हैं। और प्लास्टिक हमें जैसे पता है कि उनकी प्लास्टिक पे कोरोना वायरस की life for around seventy two hours to three days होती है। तो उन केसेस में क्या करना है, हमें सबसे पहले रैपर को हटाना है, हाथ सॉरी सबसे पहले अपने हाथ सैनिटाइज करना है, उसके बाद रैपर को हटाना है और एक क्लीन कंटेनर में आपने उस ब्रेड को पास ऑन कर देना है ताकि ब्रेड पे आपके हाथ किसी भी तरह से ना लगे। नेक्स्ट चीज़ ये है कि टेक अवेज अभी भी चालू है, जैसे स्विगी जोमेटो हमारे कंट्री में अभी भी बहुत चल रहे हैं। मैं अपने घर के बाहर भी देखती हूँ, अपार्टमेंट के बाहर की उनकी बाइक्स जाती होती है। तो उस केस में क्या करिए, the best part is that अभी तक फूड के थ्रू ये कॉन्टेमिनेशन पास होने के चांसेस नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी हमें नहीं पता कि फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स में क्या चल रहा है, अदर रेस्टोरेंट्स में क्या चल रहा है। तो उस केसेस में आप क्या करिए, सबसे पहले आप टेक अवे जब भी निकालें तो सबसे पहले प्लेट्स, क्लीन प्लेट्स पास में रख लीजिए, अपने हैंड्स को सैनिटाइज करिए, फिर जो जो भी बॉक्सेस आते हैं या प्लास्टिक के बॉक्सेस आते हैं या कार्डबोर्ड के, उन्हें खोलिए और इमीडिएटली प्लेट के अंदर पास ऑन कर दीजिए। तो इस तरह से आप टेक अवे को भी हैंडल कर सकते हैं। आपको ये सा, सारा प्रोसेस शायद बहुत ही लंबा लगेगा और बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग लगेगा, बट लेट्स बी मेथोडिकल। और हमें पता है कि अभी हम सब के पास एनफ टाइम है और ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है अभी करनी to get avoided from this virus. तो प्लीज़ किसी भी तरह का कोई चांस ना ले और इस प्रोसेस को फॉलो करें या किसी भी डिसइंफेक्टिंग प्रोसेस को फॉलो करें जो आपको लग रहा है वो आपको सेफ रख सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप पूछ सकते हैं, क्या हम ग्लव्स पहन पहन कर ये पूरा प्रोसेस करें? सी, आपकी चॉइस है ये, बट एज सच ग्लव्स इस प्रोसेस में आपको उतना हेल्प नहीं करेंगे, बिकॉज आप सिर्फ इस प्रोसेस से तभी बच सकते हो इस वायरस से अगर आप जो हैंड्स यूज़ कर रहे हो वो अपने फेस पे न लगाओ, स्पेशली माउथ, नोज़ और आईज में न लगाओ, बिकॉज इन्हीं के थ्रू ये वायरस बहुत इजीली पास होता है। और अगर आपने ग्लव्स भी पहना, ग्लव्स पे अगर सपोज वायरस आ गया और फिर आपने हैंड्स को अपने फेस, आईज या नोज पे टच किया तो इक्वली वो वायरस आपके बॉडी के अंदर किसी भी तरह से जा सकता है। तो ग्लव्स पहनना नहीं पहनना आपकी चॉइस है। सो, ये तो था complete video about the sterile technique, disinfecting technique जो हम फॉलो करें। आई होप आपको ये अच्छा लगे और आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ इन्हें जितने लोगों को हो सके आप पास ऑन करिए, जितने लोगों के साथ शेयर कर सकते करिए। इसकी अवेयरनेस फैलानी बहुत ज़रूरी है, not because of my popularity but for the educating for educating people कि इस टाइम इन सब चीज़ों की ज़रूरी है। और अगर आपसे कहे कि ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है तो उन्हें समझाइए कि अभी इस प्रोसेस से ज़्यादा ज़रूरी कुछ नहीं है और हम मेथोडिकली हमारे पास अभी इतना टाइम होता है कि हम इन सब चीज़ों को प्रॉपरली फॉलो करें। तो प्लीज़ जितना हो सके शेयर करिए, फ्रेंड्स, फैमिलीज, रिलेटिव्स, जितने लोगों के साथ आप कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, लाइक बटन हिट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन को हिट करना मत भूलिए ताकि जब भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूँ तो आपको उनकी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। So thank you, thank you for watching. Take care, stay healthy, stay happy, happy parenting, happy life, goodbye.